हेलो एवरीवन, आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज पढ़ने वाले हैं Reflection of Light को। और हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था? तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में लाइट का डिफिनेशन समझा था और रिफ्लेक्शन के बारे में जाना था और रिफ्रैक्शन के बारे में जाना था। इसका बेसिक पॉइंट समझा था जो कि हम लोग जान चुके हैं। और हम लोगों ने यह भी समझा था कि लाइट बिहेव कैसा करता है, क्या वो पार्टिकल के जैसा बिहेव करता है या वेव के जैसा बिहेव करता है। हम लोगों ने यह समझा था कि लाइट जो है कहीं ना कहीं वेव और पार्टिकल दोनों जैसा बिहेव करता है, बट बात क्या है, अलग-अलग सिचुएशन का बात किया जा रहा था, यानी अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग टाइप से क्या करेगा, लाइट बिहेव करेगा। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Reflection of Light, जो कि लाइन बाय लाइन हमने बोला था कि इस चैप्टर को हम खत्म करेंगे, तो ये लाइन बाय लाइन ही इस टॉपिक को भी क्या करेंगे, खत्म करेंगे। चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ दिया हुआ है a highly polished surface such as a mirror, यानी हाईली पॉलिश सरफेस का बात किया जा रहा है, जैसे कि क्या होता है, एक मिरर होता है, उसके बारे में बात किया जा रहा है। Reflects most of the light, यानी अधिकतर वो लाइट क्या कर देता है, रिफ्लेक्ट कर रहा है, जो भी उसके ऊपर गिर रहा होता है, जो भी उसके ऊपर लाइट आ रहा होता है। आप लोग you are familiar, already familiar with the law of reflection of light, आप लोग ऑलरेडी जान चुके हैं क्या लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में जानते हैं, क्या होता है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, जैसे इसको रिकॉल करते हैं। The angle of incidence is equal to the angle of reflection. देखिए एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है। जब भी किसी लाइट सोर्स से कोई लाइट आ रहा होता है उसको हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, और कहीं टकराने के बाद किसी सरफेस से अगर वो लाइट जा रहा होता है तो उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। ये बोल रहा है एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या है, बराबर है। यहां पे समझते हैं, अगर ये सन है, सन से जो लाइट आ रहा है, ये आ रहा है लाइट, ये इस पॉइंट से टकराया और मिरर से टकराने के बाद वापस चला गया, यानी ये रिफ्लेक्टेड रे होके वापस चला गया और इंसिडेंट रे के रूप में आया था। हम लोग इस पे एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं। नॉर्मल ड्रॉ करने के बाद पता चलता है कि नॉर्मल के जो इधर से इंसिडेंस रे वाला पार्ट है ये एंगल ऑफ इंसिडेंस कहलाता है, और इधर वाला पार्ट को क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेड रे। यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस को हम लोग आई से शो करते हैं और एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, आर से शो करते हैं। हम लोग ये भी जानते हैं कि ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और एंगल ऑफ रिफ्लेक्टेड रे, ये आपस में इन दोनों का एंगल क्या होता है, इक्वल होता है। यानी जिस एंगल पे कोई लाइट अगर किसी सरफेस पे फॉल करेगा तो उसी एंगल पे क्या चला जाएगा, वापस चला जाएगा। अब आते हैं, ये तो बात हो गई angle of incidence equal to the angle of reflection के बारे में। नेक्स्ट जो पॉइंट दिया हुआ है, the incidence ray The normal to the mirror at the point of incidence and reflected ray are all lie in the same plane. देखिए यहाँ पे तीन चार चीज का बात किया गया। पहला एंगल ऑफ इंसिडेंस का बात किया, इंसिडेंस रे का बात किया जा रहा है। ये इंसिडेंस क्या रे होता है, मैंने अभी बताया, जो लाइट किसी लाइट सोर्स से कोई रे अगर लाइट सोर्स से आ रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंसिडेंस रे बोलते हैं। और normal to the mirror, normal क्या है, एक ऐसा लाइन हम लोगों ने इमेजिनरी ड्रॉ किया है यहाँ पे, उसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, नॉर्मल लाइन बोल रहे हैं। At the point of incidence, point of incidence ये है, ये देखिए पॉइंट ऑफ इंसिडेंट, मैं यहाँ डॉट से शो कर रहा हूँ, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, यानी जहाँ पे इंसिडेंस लाइट आके, यानी इंसिडेंस रे आके टकराता है उसको हम लोग बोलते हैं इंसिडेंस रे का क्या है, वो पॉइंट है। अब रिफ्लेक्टेड रे क्या होता है, रिफ्लेक्टेड रे उस रे को कहते हैं जो इंसिडेंस रे किसी पॉइंट पे टकराने के बाद रिफ्लेक्ट कर जाता है, और वो रिफ्लेक्टेड जो रे होता है उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, रिफ्लेक्टेड रे। यानी जो इंसिडेंस रे वापस जा चला जाता है, यानी किसी मिरर से किसी सरफेस से टकराने के बाद अगर वापस चला जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। और lie in the same plane, यानी ये सेम प्लेन का क्या बात करें, देखिए क्योंकि ये तीनों एक ही सेम प्लेन में होता है, कोई इधर कोई इधर नहीं चला जाएगा, कोई इधर नहीं चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा। यानी जो भी आएगा इंसिडेंस रे वो उसी तरीके से वापस चला जाएगा, और नॉर्मल भी ड्रॉ करेंगे तभी हम लोग को पता चलेगा क्या है, ये सेम एंगल का है। यानी कोई अगर इंसिडेंस रे इधर से आया और इधर से नहीं जा सकता, यानी वो अपने प्लेन से भटक नहीं सकता है। समझ लीजिए कि एक पेपर है, उसी पेपर के एकदम सरफेस पे ही टच करते हुए चला जाएगा। इसका मतलब कि ये सेम प्लेन ये वाला है, ये वाला क्या है, प्लेन है, ये प्लेन है और ये क्या है, मिरर है। ये मत समझिए कि प्लेन इसको बोला जा रहा है, ये प्लेन नहीं है, प्लेन इसके बारे में बोला जा रहा है। क्लियर? अब आते हैं हम लोग आगे समझते हैं। ये तो हो गई बात एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के साथ, आ, सेम प्लेन की बात। अब हम लोग बात करते हैं these law of reflection are applicable to all types of reflecting surface including the spherical surface. देखिए ये जो लॉ कब कब काम करेगा, ये दो मैंने दो लॉ बना बताया, ये लॉ कब कब काम करेगा, जब जब all types of reflecting surface पे काम करेगा, यानी जितने टाइप ऑफ रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उतने पे काम करेगा। जैसे कि स्फेरिकल सरफेस भी अगर आपको मिल जाए, स्फेरिकल सरफेस क्या होता है, राउंड शेप का या थोड़ा सा राउंड हो, कर्व हो, ये सब क्या होता है, स्फेरिकल सरफेस होता है। तो इस सब पे भी यही लॉ काम करेगा, यानी यही दो लॉ। पहला लॉ क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल होगा किसका, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन का। दूसरा क्या, एंगल ऑफ इंसिडेंस रे जो है नॉर्मल और टू द मिरर है, और पॉइंट ऑफ इंसिडेंस और रिफ्लेक्टेड रे, ये सारा क्या है, सेम प्लेन में। ये दोनों लॉ क्या करेगा, आपको याद रखना है, ये सेम ही काम करेगा, यानी सारे लॉ क्या होंगे, all type of reflecting surface पे काम करेंगे। You are familiar with the formation of image by plane mirror. आप लोग को पता है प्लेन मिरर के बारे में किस तरीके से इमेज फॉर्म्ड होता है। तो what are the properties of image, उस इमेज का प्रॉपर्टीज क्या होता है ये समझते हैं।
Image formed, image formed by a plane mirror is always virtual and erect. देखिए बोल रहा है इमेज जो बनेगा किसका, प्लेन मिरर का, वो हमेशा वर्चुअल बनेगा और इरेक्ट बनेगा। Virtual in the sense mirror के अंदर बनेगा, यानी हम लोग उसको पर्दे पे नहीं उतार सकते हैं। इरेक्ट इन द सेंस वो सीधा बनेगा, यानी इमेज जो फॉर्म्ड होगा वो हमेशा प्लेन मिरर पे कैसा होगा, वर्चुअल होगा, साथ साथ इरेक्ट होगा। अच्छा, वर्चुअल के साथ साथ हम लोग यहाँ बात करें the size of the image, the size of the image equal to the object, यानी जितना बड़ा, अगर 10 सेंटीमीटर का अगर साइज होगा किसी अगर इमेज का, तो समझ जाएँगे कि उसका ऑब्जेक्ट का साइज भी कितना होगा, 10 ही सेंटीमीटर। अगर आप 10 सेंटीमीटर का कोई ऑब्जेक्ट, अ, प्लेन मिरर के सामने रख रहे हैं तो समझ जाइए कि उसका जो, अ, इमेज बनेगा वो भी कितने सेंटीमीटर का बनेगा, तो 10 ही सेंटीमीटर का बनेगा। तो आपको ये याद रखना होगा। अच्छा, the image formed as a far behind the mirror as the object in front of it, यानी इमेज कैसा, जैसे ये मान लेते हैं कि ये एक प्लेन मिरर है, आप इसके सामने खड़े हो गए तो ऐसा तो नहीं है कि इधर आके बन जाएगा, ये इसके इधर टाइप में बनेगा, ऐसा लगेगा कि आपको उसके बिहाइंड में, उसके पीछे कुछ ऐसा बना हुआ है, है ना। जब आप क्या रहेंगे, उसके आगे रहेंगे। अच्छा, यहाँ एक और पॉइंट बोल रहा है, further the image is laterally inverted. Laterally inverted it means आपका जो लेफ्ट है, आपका जो लेफ्ट है उसका इस इमेज का क्या बनेगा, राइट बनेगा। यानी आप ऐसे अगर खड़े हो जाइए, मान लीजिए प्लेन मिरर है और ये मैं खड़ा कर दे रहा हूँ कि दो हाथ, दो हाथ आपका, एक हाथ इधर से खड़ा है और एक हाथ इधर से डाउन है, तो इधर इमेज कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा कुछ। ये हो गया। ये वाला, ये वाला हैंड क्या रहेगा, ऊपर रहेगा, ये वाला हैंड ऊपर रहेगा और ये वाला क्या रहेगा, डाउन रहेगा। इसका मतलब कि आपका जो ये क्या है, लेफ्ट हैंड है, इसका क्या बन जाएगा, राइट हैंड बन जाएगा। इसी को बोला जाता है लेटरली इन्वर्टेड बोला जाता है। तो आपको याद रखना है, इसको लेटरली इन्वर्टेड बोला जाता है। How would the image when we reflecting surface are curved? अगर आप लोग क्या अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके का इमेज बनेगा जब रिफ्लेक्टिंग सरफेस कैसा हो, कर्व्ड रहेगा। तो जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, यहाँ पे स्पून का एग्जांपल लिया गया आपके NCERT में, तो हम लोग उसको भी लेकर समझते हैं। Take a large shining spoon, एक आप लोग स्पून ले सकते हैं, एक्टिविटी घर पे कर सकते हैं। Try to view your face in, in its curved surface, और आप उस, अ, चम्मच में यानी उस स्पून में अपना चेहरा देखने की ट्राई करेंगे तो आपको पता चलेगा, do you get the image, आपको क्या इमेज दिखेगा, बिल्कुल दिखेगा। It is a smaller और लार्जर, क्या वो स्मॉल था या बड़ा था, सबसे पहले ये देखना होगा। अगर वो कैसा भी इमेज दिख रहा है तो आप क्या कीजिए, मूव कीजिए स्पून को, move the spoon slowly away from your face. आप अपने फेस के पास से या तो दूर कीजिए या तो पास कीजिए और ऑब्जर्व कीजिए इमेज को कि वो कैसे चेंज हो रहा है, क्या वो बड़ा होते जा रहा है, छोटा होते जा रहा है, कहीं उल्टा तो नहीं ना होते जा रहा है, ये सारा चीज आपको पता करना है।
रिवर्स फिर क्या करना है, इमेज, अ, जो स्पून है उसको रिवर्स कर देना है और इसी एक्टिविटी को फिर से रिपीट करना है और आपको बताना है कि इमेज कैसा आपको पता चला। और ये दोनों चीज़ों को क्या करना है, कंपेयर करना है दोनों सरफेसेस पे। यानी देखिए एक अंदर वाला सरफेस है, एक बाहर वाला सरफेस है, तो आपको याद रखना है एक चम्मच का ये पीछे वाला पार्ट, ये क्या है, अंदर वाला पार्ट, आगे वाला पार्ट, ठीक है, याद रखना है। अब देखिए the curved surface of a shining spoon could be considered as a curved mirror. देखिए कर्व्ड जो सरफेस है किसका, शाइनिंग स्पून का, चमकदार होना चाहिए, आपको दिखना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप ले लीजिएगा प्लास्टिक और बोलिएगा उसमें इमेज दिखने लग जाए, तो ऐसा संभव नहीं है। तो आपको कर्व्ड सरफेस लेना है प्लस शाइनिंग स्पून लेना है, उसको कैसा मान, क्या मान सकते हैं आप लोग, कर्व्ड मिरर के रूप में देख सकते हैं, उसको समझ सकते हैं, उसको ऐसा कंसिडर किया जा सकता है। The most commonly use type of curved mirror, जो मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है curved mirror is a spherical mirror. उसको क्या बोला जाता है, spherical mirror. The reflecting surface is such mirror can be considered to a form a part of the surface of a sphere. देखिए यहाँ पे बोल रहा है जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उस मिरर का, such a mirror can consider to form a part of a surface of a sphere. जैसे देखिए एक यहाँ पे मैंने सरफेस बनाया स्फीयर का, आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये भी एक मिरर का मैंने पार्ट ही बनाया, ये भी एक मिरर का पार्ट ही बनाया। आपको ये बताना है कि कौन सा राइट वाला और लेफ्ट वाला, यानी कौन कॉनकेव है और कौन कॉन्वेक्स है, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Such mirror whose reflecting surface are spherical is called a spherical mirror. अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि स्फेरिकल मिरर क्या होता है, what is a spherical mirror, या आपको किसी आंसर में इंक्लूड करना हो what is a spherical mirror, तो आप लिख सकते हैं whose reflecting surface are spherical are called a spherical mirror. यानी यहाँ पे चम्मच भी एक स्फेरिकल मिरर का काम करेगा, ये भी एक स्फेरिकल मिरर का काम करेगा, यहाँ पे ये भी क्या है, एक स्फेरिकल मिरर है। देखिए मैंने पिक्चर भी दिखा दिया आपको, क्या कॉनकेव और कॉन्वेक्स का। तो we shall now study about the spherical mirror in some details. अब हम लोग पढ़ेंगे स्फेरिकल मिरर को एकदम पूरी तरीके से डिटेल में और हर वो लाइन को कंप्लीट करेंगे नेक्स्ट video में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, मिलेंगे हम लोग। Okay, thank you.